भारत और रोष्टेले के बीच एमदाबाद के नरेंदर मोधी स्टेडियम में खेले जा रहे चौथे टेस्ट मैच की पहली पारी में कंगारू टीम 480 रन का विशाल स्कोर खड़ा करके सिमट गई जवाब में कफ्तान रोष्ट शर्मा और स्टार बने बाज शुमन गिल ने शांदार तरीके से पारी का आगास किया अलाकि रोष्ट सिर्फ 35 रन बना कर पेवेलियन लौट गए वहीं इस आकरी टेस्ट मैच के दूसरे दिन हिटमेन अपने साथी खिलाडी शुमन को गाली देकर फटकार लगाते हुए नजर आए दरसल घटना दूसरे दिन ऑस्टेलियाई पारी के 133 पे ओवर के दोरान की है तब 384 रन पर उस्टेलिया के 6 विकेट गिर चुके थे उस्वान ख्वाजा 164 रन तो मिचल स्टार्क 4 रन बना कर क्रीस पर मौझूद थे तबी गिल को गाली देते हुए रोहित की आवाद स्टंप माइक में रिकॉर्ड हो गई रोहित ने गाली देते हुए कहा अबे गिल बक्री क्यों कर रहा है पूरी घटना कैमरे में कैद नहीं हो पाई क्योंकि ब्रोडकास्टर्स क्राउड के शॉट्स दिखा रहे थे हलाकि रोहित शर्मा अपने मजा के अंदाज के लिए जाने जाते हैं क्रिकेट के मैदान से लेकर मैदान के बाहर तक उन्हें कई बार ऐसी हरकते करते हुए कैप्चर किया गया है इसी मैच के दोरान ही हिट मैन स्टार विकेट कीपर बल्लेबाज इशान किशन के साथ भी मजे लूटते हुए नजर आये थे जोटे टेस्ट मैच के पहले दिन इशान अपने टीम मेट्स को पानी पलाने आये थे ऐसे में रोहित ने उन्हें मजाक्या अंदाज में थपड लगाने का प्रयास किया मैच की बात करें तो ऑस्टेले की तरब से धाकर सलामी बल्लेबाज उस्मान ख्वाजा ने 422 गेंदों का सामना करते हुए 180 रन की एक जबरदस पारी खेल दी अपनी इनिंग में उन्होंने 21 चौके भी जड़े वहीं स्टार ओल्डाउंडर कैमरून ग्रीन ने 170 गेंदों पर 114 रन की शांदार शर्त की एपारी खेल कर टीम का बड़ा स्कोर खड़ा करने में मैतपूर योगदान दिया अपनी पारी में इस 23 वर्षे खिलाडी ने 18 चौके भी लगाए इसके अलाबा भारत की तरफ से गेंदबाजी में रवी चंदरन अश्विन के अलाबा कोई भी गेंदबाज कोई खास कमाल नहीं दिखा पाया अश्विन ने अपने 47.2 ओवर में 6 ऑस्टेलियाई बल्लेबाजों का शिकार किया इसके साथ ही उनके नाम 32 विकेट हॉल हो गए हैं वहीं घरेलू पिछ पर सबसे ज़ादा 5 विकेट लेने के मामले में उन्होंने श्री लंका के पूर्व दिगज इस्पिनर रंगना हैरा किया है दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप करने के लिए क्रिक टुडे टीवी को अभी सब्सक्राइब करें अगर खबर पसंद आई तो इसे शेयर करना बिलकुल भी ना भूलें फिलाल के लिए हम आप से विदा लेते हैं तब तक के लिए ध